दोस्तों, रियल लाइफ हो या रियल लाइफ, आपने देखा होगा कि जब भी पुलिस किसी क्राइम सीन पर पहुंचती है तो सबसे पहले पब्लिक को उससे दूर रखने के लिए वहां पीले रंग की टेप लगा देती है, यानी पीले टेप से क्राइम सीन को घेर दिया जाता है। इसे देखकर आप लोगों के मन में भी एक सवाल जरूर आता होगा कि पुलिस ऐसा करने के लिए पीले रंग का ही इस्तेमाल क्यों करती है, आखिर पुलिस लाल या नीले रंग का इस्तेमाल क्यों नहीं करती। आइए आपको इस सवाल के जवाब बताते हैं। दोस्तों, दरअसल पीला रंग आंखों के लिए सबसे जल्दी दिखने वाला और ध्यान खींचने वाला रंग होता है। इसके अलावा पीला रंग चेतावनी और सावधानी का प्रतीक माना जाता है, इसलिए इस रंग का इस्तेमाल कई जगहों पर किया जाता है। आपने देखा होगा कि रेलवे स्टेशन पर लगे बोर्ड भी अक्सर पीले रंग के ही होते हैं। ऐसा इसलिए ताकि यात्री उसे दूर से ही देख सकें। यही वजह है कि पुलिस क्राइम सीन पर पीला टेप लगाती है। ऐसा करके पुलिस क्राइम सीन की तरफ लोगों का ध्यान खींचती है और उन्हें चेतावनी देती है कि ये एक प्रतिबंधित क्षेत्र है, यहाँ आना सख्त मना है। पीले टेप पर लिखा भी होता है क्राइम सीन या प्रवेश वर्जित। दोस्तों, कई देशों में, खासतौर से भारत और अमेरिका जैसे देशों में, कानून व्यवस्था से जुड़े मामलों में पीले रंग का इस्तेमाल आम बात है। दरअसल इसे अंतर्राष्ट्रीय मानकों के अनुसार चुना गया है क्योंकि इस रंग को आसानी से पहचाना जा सकता है और सार्वजनिक रूप से यह रंग संदेश देता है कि उस क्षेत्र में कोई कानूनी कार्यवाही चल रही है। दोस्तों, पीली पट्टी लगाने के पीछे मनोवैज्ञानिक कारण भी है। दरअसल पीला टेप या पीली पट्टी लोगों के मन में एक मानसिक अवरोध पैदा करती है। आसान भाषा में कहें तो जब लोग इस पट्टी को देखते हैं तो उनके दिमाग में ये संकेत स्पष्ट हो जाता है कि यह एक संवेदनशील क्षेत्र है और वहां जाने से कानून प्रक्रिया में बाधा उत्पन्न हो सकती है। कुल मिलाकर कहें तो पीला रंग चेतावनी का प्रतीक होने के साथ साथ एक मनोवैज्ञानिक बैरियर भी होता है जो लोगों को बिना किसी निर्देश के ही रोक देता है। दोस्तों, जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि आप लोगों को इस तरह की वीडियो मिलती रहे।